नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Daily Current Affairs की सीरीज में। आज इस पार्ट में हम लोग 28 august 2019 के Top 10 Current Affairs और उनसे रिलेटेड फैक्ट्स को देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप, फेसबुक पेज और फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको इस चैनल संबंधित समस्त अपडेट जो है लगातार मिलती रहती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पार्ट। हाल ही में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक कार्य पुरस्कार 2018 की घोषणा की गई है। ये पुरस्कार कितनी श्रेणियों में दिया जाता है? तो तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक कार्य पुरस्कार जो है चार श्रेणियों में दिया जाता है। अब ये चार श्रेणियां कौन सी हैं? तो ये चारों श्रेणियां जो हैं भू साहसिक कार्य, जल साहसिक कार्य, वायु रोमांच और जीवन पर्यंत यानी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के रूप में दिया जाता है। इन पुरस्कारों की घोषणा 27 august 2019 को की गई है। अगला प्रश्न, सातवें कम्युनिटी रेडियो सम्मेलन 2019 का आयोजन कहां पर किया जा रहा है? तो सातवें कम्युनिटी रेडियो सम्मेलन का आयोजन दिल्ली में किया जा रहा है। सातवें कम्युनिटी रेडियो सम्मेलन का आयोजन 2019 में नई दिल्ली में किया जा रहा है। इसका आयोजन सत्ताईस सत्ताईस से 29 अगस्त के बीच में दिल्ली के डॉक्टर बी आर अंबेडकर भवन में किया जा रहा है। इसका आयोजन सूचना व प्रसारण मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। इस वर्ष कम्युनिटी रेडियो सम्मेलन की थीम क्या है? सतत विकास लक्ष्यों के लिए कम्युनिटी रेडियो। तो इसका जो है जो थीम है ये जरूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, हाल ही में अमेरिकी कंपनी गूगल ने एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के नए संस्करण की घोषणा कर दी है। इस संस्करण का नाम क्या रखा गया है? तो आप जानते हैं कि जो है एंड्रॉयड के जो वर्जन आते हैं ज़्यादातर उनका नाम खाद्य पदार्थों के नाम पर रखा गया है, लेकिन इस बार इसका नाम जो है सिंपली एंड्रॉयड 10 रखा गया है। इससे पहले एंड्रॉयड के सभी संस्करणों का नाम खाद्य वस्तुओं पर रखा जाता था और इसका जो कोड नेम है इसका ये है एंड्रॉयड क्यू। तो आपको ये भी याद रखना है, ये भी पूछा जा सकता है ऑप्शन में कि इसका कोड नेम क्या रखा गया है एंड्रॉयड 10 का, एंड्रॉयड क्यू। इसे 3 सितंबर 2019 को रिलीज़ कर दिया जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक लाभांश तथा आधिक्य के रूप में सरकार को कितने रुपए का हस्तांतरण करेगा? तो भारतीय रिजर्व बैंक जो है 1.76 लाख करोड़ रुपए का लाभांश का आधिक्य के रूप में भारत सरकार को देगा। इससे पहले अगस्त 2018 में भी भारतीय रिजर्व बैंक ने यानी आरबीआई ने सरकार को चालीस हजार करोड़ रुपए हस्तांतरित किए थे। भारतीय रिजर्व बैंक जुलाई से जून वित्तीय वर्ष का पालन करता है, यानी इसका जो वित्तीय वर्ष होता है, फाइनेंशियल ईयर होता है, वो एक जुलाई से शुरू होकर तीस जुलाई तीस जून तक रहता है और सामान्यतः अगस्त में ये लाभांश का वितरण करता है। भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा प्रदान किए जाने वाले इस लाभांश से सरकार को पूंजी में, बैंकों में पूंजी डालने में सहायता मिलती है। हाल ही में किस राज्य ने अपना अलग ध्वज और अलग संविधान की मांग करना शुरू कर दिया है? तो ये मांग जो है उठ रही है कहाँ से? नगालैंड से। National Socialist Council of Nagaland के महासचिव ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखकर एक अलग ध्वज और एक अलग संविधान की मांग की है। पूर्वोत्तर में स्थित नगा समुदाय और नगा संगठन ऐतिहासिक तौर पर नगा बहुल इलाकों को मिलाकर एक ग्रेटर नगालिम राज्य बनाने की मांग बहुत लंबे समय से कर रहे हैं। नगालिम या ग्रेटर नगा राज्य का उद्देश्य मणिपुर, असम, अरुणाचल प्रदेश के नगा बहुल इलाकों को नगालिम में विलय करना है और ये देश की जो है पुरानी समस्याओं में से एक है। हाल ही में किस राज्य में सबसे ऊंची गणेश की प्रतिमा बनाई जा रही? बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो गणेश जी की सबसे ऊंची प्रतिमा जो है उत्तर प्रदेश में बनाई जा रही है। मिनी वृंदावन कहे जाने वाले चंदौसी शहर में श्री गणेश मेला लगता है, जो कि उत्तर भारत में अपना जो है एक बहुत प्रमुख मेलों में स्थान रखता है। तो इसके साथ ही ये नगर एक विशेष पहचान और बनाने जा रहा है। चंदौसी में ही सबसे ऊंची गणेश जी की प्रतिमा बनाई जा रही है। इसकी ऊंचाई कितनी होगी? 135 फीट। कहीं-कहीं जो है कुछ सोर्सेज में इसको 140 फीट लिखा है, लेकिन अधिकांश जगह पर जो है इसको 135 फीट ही लिखा गया है। ये 10 किलोमीटर दूर से भी दिखाई देगा। वर्तमान में सबसे बड़ी गणेश प्रतिमा कहाँ पर है? महाराष्ट्र के कोल्हापुर में स्थित है, जिसकी ऊंचाई है पचासी फीट। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दीपोर बील के आसपास के क्षेत्र को पर्यावरण संवेदी क्षेत्र या इंग्लिश में इसको क्या कहेंगे, इको सेंसिटिव जोन घोषित करने का निर्देश दिया है? तो आप जानते हैं दीपोर बील कहाँ पर है, ये असम में है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने असम सरकार को दीपोर बील गुवाहाटी के पश्चिम किनारे पर स्थित एक प्रमुख आर्द्र भूमि है, जो है एक वेटलैंड है, के आसपास के क्षेत्र को पर्यावरण संवेदी क्षेत्र या इको सेंसिटिव जोन घोषित करने का निर्देश दिया है। दीपोर बील एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र है और एक रामसर साइट भी है, जिसके निकट एक आरक्षित वन भी है। दीपोर बील ताजे पानी की एक झील भी है तथा अतिक्रमण के कारण लंबे समय से इस क्षेत्र में कमी हो रही है। कभी 4000 हेक्टेयर क्षेत्रफल वाला यह क्षेत्र अब घटकर मात्र 5000 हेक्टेयर रह गया है। दीपोर बील प्रवासी पक्षियों की 200 से अधिक प्रजातियों का यहाँ पर वास होता है।
वर्ष 2018 में राष्ट्र स्तरीय विश्व आर्द्रभूमि दिवस का आयोजन दीपोर बील में ही किया गया था। तो दीपोर बील जो है पर्यावरण के लिहाज से बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये असम के गुवाहाटी के निकट स्थित है, ये भी याद रखना आपको। साथ ही ये भी याद रखना है कि ये रामसर साइट है और इसी नाम से यहाँ पर एक ताजे पानी की झील है जिसको अब इको सेंसिटिव जोन बनाया जा रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार दुनिया के कितने प्रतिशत लोग जो कि कुष्ठ रोग से ग्रसित हैं भारत में मौजूद हैं? तो भारत में पूरी दुनिया के कुष्ठ रोगियों में से छाछठ प्रतिशत रोगी जो है केवल भारत में जो है निवास करते हैं। भारत ने आधिकारिक रूप से वर्ष 2005 में कुष्ठ रोग को समाप्त कर दिया था और उस समय राष्ट्रीय स्तर पर इसकी प्रसार दर दशमलव सात दो प्रति दस हजार लोगों तक पहुंच गई थी। आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2016-17 के दौरान भारत में कुष्ठ रोग के एक लाख पैंतीस हजार चार सौ पचासी मामले सामने आए थे। मार्च 2017 तक प्रदेश के 11 राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के लगभग तिरपन जिलों में कुष्ठ रोग की प्रसार दर दो प्रति एक हजार दस हजार पाई गई थी, यानी दस हजार में से दो लोगों को कुष्ठ रोग हो रहा था, ये उसकी दर थी। ये कौन कौन से राज्य थे? बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, दादरा और नगर हवेली, लक्षद्वीप और दिल्ली। इन सभी में जो है दो प्रति दस हजार की दर से कुष्ठ रोगियों को की जो है पहचान की जा रही थी। हाल ही में किस देश ने अपना पहला तैरता परमाणु रिएक्टर, जिसका नाम रखा गया है अकादमिक लोमोनोसोव, लॉन्च किया है? तो ये अकादमिक लोमोनोसोव नामक तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर जो है ये रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है। रूस ने आर्कटिक महासागर में पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर अकादमिक लोमोनोसोव लॉन्च किया है। पर्यावरणों ने पर्यावरणविद ने इस रिएक्टर की प्रभावशालिता को देखते हुए इसे बर्फ पर चेरनोबिल, यानी जो चेरनोबिल दुर्घटना हुई थी रिएक्टर कारण, उससे संबंधित बर्फ पर चेरनोबिल और परमाणु टाइटेनिक का नाम दिया है। अकादमिक लोमोनोसोव जो कि परमाणु ईंधन से भरा हुआ है, रूस इसके संयंत्र का उपयोग आर्कटिक क्षेत्र में बड़ी बुनियादी ढांचागत परियोजनाओं, खनिज तेल और हाइड्रोकार्बन की खोज हेतु करेगा। अगला प्रश्न, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी ने वर्ष 2015 की किस बाढ़ को मानव निर्मित आपदा की संज्ञा दी है? यानी वो कौन सी बाढ़ थी जिसके बारे में ये कहा गया है कि वो मानव निर्मित थी, मानवीय कारणों से वो आई थी। तो चेन्नई की बाढ़ जो 2015 में आई थी उसको मानव निर्मित आपदा का संज्ञा दी गई है। चेन्नई की बाढ़ और वर्तमान जल संकट इस बात का संकेत है कि किस प्रकार झीलों एवं नदियों के अतिक्रमण ने भारत के छठे सबसे बड़े शहर को पर्यावरण असंवेदनशीलता की स्थिति में पहुंचा दिया है। तो दोस्तों, आज के 10 Current Affairs हमने देखे। ये सीरीज डेली सीरीज है, इसलिए अगर आप पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले पार्ट में मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।